को सनो 24 यहां दिया है कि if x equal to में sin 1 by a log y so that this अच्छा यहां से y के वेलोप है निकालते हैं यहां देखिए हो जाएगा sin inverse x equal to में 1 by a log y यहां से आप लिख सकते हैं कि a sin inverse x equal to में log y तो यहां से आप चाहो तो y equal to में लिख सकते हो exponent का power a to the power sin inverse x चलिए अब इसे यहां differentiate करते हैं with respect to x तो यहां से y1 क्या जाएगा इसका differentiation नहीं ले लेते हैं ठीके और into में a sin inverse का a by में root under 1 minus x square हो जाएगा चलिए अब इसके बाद देखिए y1 equal to में a ऐसे लेते हैं इसको हम लोग यहां पर y input कर लेते हैं और y में root under 1 minus x square अब फिर से यहां differentiate करते हैं किसके respect में तो x के respect में इतने हैं differentiating with respect to x तो यहां से y2 equal to में नीचे वाले का square हो जाएगा और root under 1 minus x square का square a को ऐसे हैं और y के differentiation यहां पर y1 into में root under 1 minus x square आजाएगा ठीके और फिर यहां पर minus देखें इसको ऐसे रख देंगे यह y के और differentiation इसका 1 by 2 root under 1 minus x square और 1 minus x square का minus का 2 x यहां 2 से 2 आपका कट जाएगा उपर अब हम लोगे LCM लेंगे y2 equal to में यहां पर नीचे square से root हट जाएगा 1 minus x square हो जाएगा यहां उपर इस वाले step से y1 root under 1 minus x square किसके इकोल होगा ay के न तो यहां पर इसको हटा कर ay लिए देते हैं देखें फिर यहां देखें minus और यह minus plus हो जाएगा यहां देखिए ay ay y में root under 1 minus x square यह जो है किसका बदेखें y1 का और यहां पर इंटर में x है ठीक है यह divide और इधर लाजते हैं तो 1 minus x square y2 equal to में हो जाएगा यहां पर देखिए ay square y और plus का x y1 इन दोनों को इधर लेके चले आता हैं 1 minus x square into y2 minus का हो जाएगा x y1 और minus का ay square y equal to यह प्रूब करना था हमने यहीं से यह प्रूब कर दिया समझ गया ना ने सुष्छ झाल ने सुष्छ झाल